दोस्तों महर्बानों कदर्दानों क्या हाल है एक बहुत ही इंपॉर्टन अपडेट देनी थी और वह यह के 34 नैशनल गेम्स जो है वह स्टार्ट हो चुकी है कोईटा के अंदर और कोईटा में यानि के जो बलुचिस्तान का जो कैपिटल है बलुचिस्तान प्रोविंस का व और जो बाकी है वो शाम में होगा जो दूसरा मैच है और इसके साथ मैं बताता चलूं कि इसका फॉर्मेट क्या होगा what will be the format 10 टीमें हैं जो के men's के tournament में खेलेंगी जो national games है football teams जो हैं और जो 10 ये जो टीमें हैं ये तीन groups में divided होंगी तीन groups में होंगी और एक group में 4 टीमें होंगी और बाकी जो 2 groups हैं उसमें 3-3 टीमें होंगी तो इस तरह से आपकी 10 टीमें ये बन जेंगी जो बाकी चार हैं वो हैं बलोचिस्तान, खैबर पक्तुनख्वा और सिंद और पंजाब ये जो 4 प्रोविंसे हैं पाकिस्तान के उसके उपर वो टीम जो हैं वो बनी हुई है उस पर वो टीम्स जो हैं वो मुश्तमिल है और 10 टीमें ये इस तरह से हो जाएंगी ये जो तीन ग्रूपस हैं इस में से जो 1st रो 2nd आएगा वो जो है वो इस तरह सेमी फाइनल, quarter final खेलेगा semi final खेलेगा और फिर final खेलेगा तो इस तरह से ये चीज़ बनेगी और ये 21 में तक ये tournament चलता रहेगा 19 में को semi final होगा और 21 में को जो है वो 3rd place का जो मैच है वो होगा और final होगा इसके साथ जो विमिन्स की टॉर्निमेंट है वो भी खुदा-खुदा करके हो रहे है जैसे ये पूरा national games खुदा-खुदा करके हो रहे है और विमिन्स की जो टीम्स हैं उसमें भी जो है चार घटिया डिपार्टमेंट्स है मैं उन घटिया डिपार्टमेंट्स का नाम नहीं लेना चाथा लेकिन ये कि हमारी जो main Pakistan की जो local team की players है वो उसमें खेल रही होंगी तो आप वो matches भी कही ना कहीं देख सकते हैं किस जगा पर देख सकते हैं मैं उसका जो link है वो description में डाल दूँगा link से आपको पता लग जाएगा कि वो कौन सा channel है मुझे भी channel का नाम भूल गया है तो मैं link डाल दूँगा और होसे पर जियो सुपत पर भी दिखाए हैं और league table में जैसी matches खतम होंगे यानि कि अगर एक team है पांच team है तो एक team का चार matches मिलेंगे तो वो जो चार matches है वो खेलने के बाद जो team end में top पे आएगी वो जो women's team है वो जीच जाएगी तो unfortunately women's team जो है उनके लिए चार matches ही उनको मिलने वाले है जो total मुझे लग रहा है क्योंकि मुझे ये round robin ही लग रहा है single matches होंगे which is unfortunate लेकिन शुकर है इनको tournament मिल रहा है क्योंकि इनको tournament ही नहीं मिल रहा होता तो ये एक बहुत important 34th national games होने वाली है आज से start होंगी और आप matches hopefully देख पाएंगे जो मैं लिंक दूँगा description के अंदर अगर नहीं आप देख पाए तो उसमें मेरी खलती नहीं है वो लिंक की खलती है और मैं अभी से आप से माजरत करता हूँ अभी से अगर आप आपको लगता है कि महाँ पर आपको पता चलता है और जायर है pressure है government की तरफ से pressure है there is absolutely no doubt के इंतहा का pressure है और उसको counter करने के लिए इस तरह की statement देनी पड़ी थी and Haroon Malik will have to play very very cleverly कि यह अगर statements अगर नहीं देंगे तो वो pressure उदर से आता जाएगा और हो सकता है कि हमें short term में South Men's Championship के लिए NOC ना मिले from the IPC Ministry उन्होंने जारी करना है वो NOC उन्होंने देना है इसकी जो meeting है यह आपको बताता चलूँ कि IPC Ministry की जो meeting है और National Standing Committee की जो ministry है उसके जो meeting है वो 17 में को चली गी है मुल्क में जो हालात है वो सबको पता है तो उसकी वज़े से वो postpone हो गी है और यह 17 में को अब हमें पता लगेगा कि हमें NOC मिलेगा या नहीं मिलेगा उससे पहले हो सकते हैं दो friendlies भी के लिए International Matches Pakistan Football Team जो men's team है तो देखते हैं कि क्या होता है मेरा एक podcast आने वाला है बहुत जल्द हसनाएन हेदर के साथ जो के PR में होते हैं और मीडिया कम्यूनिकेशन में होते हैं Pakistan Football Federation की तो stay tuned to the channel and keep giving your love to the channel enthusiastic commentator इसको like करें, share करें, subscribe करें वीडियो को और मैं आपसे जल्द मिलता हूँ very soon Hasta la vista